Hello learners, welcome to channel. तो आप सभी के रिजल्ट्स आ चुके हैं और अब आप जो है अपना result कंपेयर कर रहे होंगे, आपके दोस्त का कितना आया, आपका कितना आया, किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आए, इसमें मेरे ज़्यादा हैं, उसमें आपके कम हैं। तो आप यहाँ पे जब देख रहे होंगे तो आपको कई बार दिखेगा कि आप कि आपके मार्क्स तो ज़्यादा हैं लेकिन आपका जो SGPA है वो कम है। तो ऐसा क्यों? आपके मार्क्स जो है आपके दोस्त से ज़्यादा हैं लेकिन आपके दोस्त से आपका SGPA कम है और उसका SGPA ज़्यादा है, उसके मार्क्स कम हैं और उसका SGPA ज़्यादा है लेकिन आपके मार्क्स ज़्यादा हैं और आपका SGPA कम है। ऐसा क्यों जा रहा है? तो देखिए AKTU में क्या है कि ग्रेडिंग सिस्टम चलता है, Credit पॉइंट और ग्रेड पॉइंट मिलते हैं। तो आप अगर अपना सिलेबस देखेंगे, सिलेबस आप AKTU के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप अगर अपना सिलेबस देखेंगे तो हर सिलेबस में हर सब्जेक्ट का कुछ ना कुछ Credit होता है। देखिए यहाँ पे आप KAS101 जैसे है इंजीनियरिंग फिजिक्स और KS102 theory है इंजीनियरिंग केमिस्ट्री। तो ये पेपर है तो इसका टोटल 150 मार्क्स का होता है सभी के लिए और इसका Credit क्या है 4। वहीं पे KEE101 है तो उसका Credit क्या है 3। इसी तरह से KAS fifth serial number पे है, KAS151 practical जो है उसका Credit क्या है 1। तो Credit जो है सा, सारे सब्जेक्ट्स के सेम नहीं होते हैं, कुछ के 3 होंगे, कुछ के 4 होंगे, कुछ के 1 होगा, कुछ का 2 होगा। आप KMC101 देख सकते हैं 0.9 पे है, उसका Credit क्या है 2। और नॉन Credit कोर्स का आपको पता ही है उसका कोई Credit ही नहीं होता, तो उसके मार्क्स आपके CGPA SGPA में जुड़ते नहीं हैं। SGPA semester grade point average होता है, तो डिफरेंट डिफरेंट ग्रेड्स होते हैं, letter grade, SGPA, CGPA, इन ये सब क्या होते हैं इसके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना रखा है। आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं कि कितने टाइप के ग्रेड होते हैं, क्या पॉइंट होते हैं, कौन से ग्रेड पे कौन सा पॉइंट मिलेगा। तो जब आपका SGPA कैलकुलेट होता है, SGPA कैलकुलेट कैसे होता है उसके ऊपर भी वीडियो बना हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका हर सेमेस्टर का SGPA कैसे कैलकुलेट होता है। तो जब आपका SGPA कैलकुलेट होता है तो वहाँ पे आपने कौन सा सब्जेक्ट दिया है, वो कितने Credit का था, प्लस आपने उसमें कितने मार्क्स लाए हैं और उतने मार्क्स पे कितना ग्रेड पॉइंट मिलता है। अब हम बात करें ग्रेड पॉइंट का, तो ये देख सकते हैं आप, ये ग्रेड पॉइंट है। तो हर सब्जेक्ट का, हर कोर्स का जो है अलग ग्रेड पॉइंट होता है, हर कोर्स का अलग होता है। तो ये बीटेक के लिए है। तो अगर आप जो है 90 या उससे ज़्यादा मार्क्स किसी सब्जेक्ट में सिक्योर करते हैं तो आपको 10 ग्रेड पॉइंट मिलेगा। 90 से कम करते हैं और 80 से ज़्यादा तो आपको 9 मिलेगा। 80 से 70 के बीच में करते हैं तो 8, 70 से 60 करते हैं तो 7, 60 से 50 मार्क्स लाते हैं तो 6 पॉइंट मिलेगा। तो यहाँ से आपको जो है ग्रेड पॉइंट मिल जाता है। तो आपका ग्रेड पॉइंट और आपका Credit, जो सब्जेक्ट का एग्जाम दिया था उसका Credit कितना था जो कि सिलेबस से मिलता है, Credit सिलेबस से मिलता है और ग्रेड पॉइंट आपको AKTU के ordinance से मिल जाएगा। तो इन दोनों का जो है क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है, उसके बाद उसके बेसिस पे आपका SGPA निकाला जाता है। तो अब बात कर लें कि मार्क्स ज़्यादा और SGPA कम क्यों, तो इसी वजह से क्या होता है, आप सपोज करें कि आपका जो सब्जेक्ट Credit 4 का है, यानी सीरियल नंबर 1 और 2, KS101 और KAS103, ये क्या है 4 Credit हैं, लेकिन आपके इसमें मार्क्स क्या आए, कम आए। वहीं पे KEE101 और KE10 जो KCS101 है, इन सब में जो 3 Credit का है, 1 Credit का है, इसमें मार्क्स ज़्यादा आए। तो अब आप जब सिर्फ मार्क्स देखेंगे तो आपके मार्क्स तो ज़्यादा होंगे आपके दोस्त से, लेकिन आपके दोस्त के Credit 4 वाले में मार्क्स ज़्यादा आ गए और Credit 3 वाले में मार्क्स ज़्यादा आ गए, या फिर आप ये कह लीजिए Credit 3 वाले या Credit 1 वाले में मार्क्स कम आए लेकिन आपके दोस्त के Credit 4 वाले में मार्क्स ज़्यादा आ गए, तो उसका जो SGPA होगा वो ज़्यादा चला जाएगा। आपके मार्क्स कम होंगे लेकिन SGPA उसका ज़्यादा चला जाएगा। वहीं पे आपके मार्क्स 3 और 1 वाले Credit में तो बहुत ज़्यादा आए लेकिन आपके 4 वाले Credit में कम आ गए, तो उस केस में आपका SGPA क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि SGPA क्या है, कैसे कैलकुलेट हो रहा है, Credit और आपके ग्रेड पॉइंट से कैलकुलेट हो रहा है। तो ग्रेड पॉइंट किस पे डिपेंड करता है, मार्क्स पे, और Credit उस सब्जेक्ट का कितना Credit है। तो कैसे कैलकुलेट होता है आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि SGPA कैसे कैलकुलेट होता है। तो इसी वजह से क्या होता है कि SGPA आपका डिफर करेगा और मार्क्स डिफर करेगा। आपके मार्क्स ज़्यादा होंगे लेकिन SGPA कम हो सकता है, वहीं पे सामने वाले के मार्क्स कम होंगे लेकिन उसका SGPA ज़्यादा हो सकता है। ये सब खेल जो है Credit point और ग्रेड पॉइंट की वजह से होता है। तो होप आपको क्लियर होगा। Wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thankyou.